दोस्तों, आप लोगों से मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ। मान लो आप मुंबई की एक बिल्डिंग में एक फ्लैट खरीदने का सोच रहे हो इन्वेस्टमेंट के लिए और आपके पास एक करोड़ रुपया है। अब आप एक प्रॉपर्टी ढूंढते हो जिसकी कीमत एग्जैक्टली एक करोड़ की है और उससे आपको पच्चीस हज़ार रुपये का मंथली रेंट मिलेगा, मतलब एक साल में तीन लाख रुपए का। और फिर आप एक दूसरी प्रॉपर्टी ढूंढते हो दूसरे लोकेशन पे जिसकी वैल्यू पचास लाख की है और उसका रेंट भी सेम पच्चीस हज़ार रुपये का है। तो आप ये सिचुएशन में कौन सी प्रॉपर्टी खरीदोगे? अब दोस्तों, अगर आप रहने के लिए खरीद रहे हो तो बात अलग है, लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए ले रहे हो तो आप थोड़ा सा मैथ यूज़ करोगे और आप ये फिफ्टी लाख वाली प्रॉपर्टी ही लोगे, क्योंकि एक करोड़ के इन्वेस्टमेंट पे आप ऐसी दो प्रॉपर्टी खरीद सकते हो तो आपको total three plus three six lakh rupees का रेंट मिलेगा। तो ये आपके इन्वेस्टमेंट पे सिक्स परसेंट का पैसिव इनकम हुआ और इस वाली प्रॉपर्टी में आपका सिर्फ थ्री परसेंट का इनकम होता है। अब दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए पूछा क्योंकि इंडिया में मेजोरिटी stocks ओवर वैल्यूड है, जिसकी वजह से उनका डिविडेंड यील्ड काफ़ी कम हो गया है। जैसे मैंने एक पुराने वीडियो में हिंदुस्तान यूनिलीवर के स्टॉक की बात की थी, जो क्वालिटी वाइज एक बहुत ही अच्छी कंपनी है, लेकिन अगर हम इसके प्राइस की बात करेंगे तो फिलहाल ये कंपनी 75 के प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो पे सेल हो रही है, जिसका मतलब ये है कि अगर आप इसमें अभी invest करते हो तो आप इसके लास्ट ईयर की एक रुपये की अर्निंग्स के लिए सेवेंटी फाइव रुपीज़ एडवांस में पे कर रहे हो। लेकिन यूएस में भी ये कंपनी ऑपरेट करती है जिसका नाम है यूनिलीवर, लेकिन वहाँ पे ये कंपनी सिर्फ 22 के पीई रेशियो पे सेल हो रही है। मतलब इसके पिछले एक साल की एक रुपये की अर्निंग के लिए आप सिर्फ ट्वेंटी टू रुपीज़ पे कर रहे हो और इसका डिविडेंड ऑलमोस्ट चार परसेंट का है, जितना हमारे इंडिया में सेविंग्स अकाउंट से आपको इंटरेस्ट मिलता है। मतलब अगर आप ये यूनिलीवर में एक लाख रुपए invest करोगे तो आपको थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का डिविडेंड मिलेगा। लेकिन ये इंडिया की हिंदुस्तान यूनिलीवर सिर्फ वन पॉइंट वन फाइव परसेंट का डिविडेंड पे कर रही है। तो दोस्तों, कंपनी दोनों ही सेम है, दोनों के प्रोडक्ट्स भी ऑलमोस्ट सेम है, दोनों की बिजनेस स्ट्रेटेजी भी शायद सेम होगी, लेकिन कंट्री अलग है, जिसकी वजह से इंडिया वाली कंपनी तीन से चार गुना ज़्यादा महंगी बिक रही है। और यही चीज़ आपको ऑलमोस्ट सारी इंडियन कंपनीज में देखने मिलेगी। जैसे प्रॉक्टर एंड गैम्बल इंडिया का पी रेशियो 68 का है, लेकिन प्रॉक्टर एंड गैम्बल यूएस का पी रेशियो 25 का है, या फिर कोलगेट इंडिया का पी रेशियो फिलहाल 43 का है, लेकिन कोलगेट यूएस का पी रेशियो 23 का है। तो अब आप लोगों से मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि अगर आपको आज invest करना है तो आप कौन सी कंपनी खरीदने में इंटरेस्टेड रहोगे, इंडिया की या यूएस की? तो दोस्तों, इस चीज़ को हम आज की वीडियो में जानेंगे, क्योंकि काफ़ी रिसेंटली ही हम मेजोरिटी इंडियंस के लिए यूएस स्टॉक में invest करना पॉसिबल हुआ है, वरना पहले यूएस स्टॉक को हम सिर्फ ग्रो होते हुए देख सकते थे और invest नहीं कर पाते थे। लेकिन अब हमारे लिए कुछ ऐसे इन्वेस्टिंग ऐप्स आ गए हैं, जैसे Vested की मोबाइल ऐप के थ्रू हम इंडियंस us stocks में डायरेक्टली invest कर सकते हैं, वो भी एकदम कम फीस में। तो इसकी भी डिटेल्स हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, कुछ टाइम से मैं यूएस कंपनीज को एनालाइज कर रहा हूँ और उन्हें इंडियन कंपनी से कंपेयर भी कर रहा हूँ और मैंने कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें ऑब्जर्व की है जो मैं आप लोगों के साथ share करना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये कि यूएस का stock market इंडिया से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। अगर आप पूरे वर्ल्ड की stock market की सारी लिस्टेड कंपनीज की वैल्यू को टोटल करोगे तो यूएस के स्टॉक का उसमें 50% से भी ज़्यादा share है। मतलब सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ तो जितनी वेल्थ यूएस के stocks ने क्रिएट की है उतनी वेल्थ बाकी सारी कंट्रीज ने मिलकर भी नहीं की है।
और इसका रीज़न ये है कि वहाँ पे हाई क्वालिटी की कंपनीज बहुत सारी है और उनका काफ़ी लंबा ट्रैक रिकॉर्ड भी है। जैसे कुछ कंपनीज पिछले सौ डेढ़ सौ सालों से रेगुलर डिविडेंड इनकम पे कर रही है, जो हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है। और कुछ कंपनीज तो इतनी बड़ी हो गई है कि अब वो मेगा कैप में काउंट होती है। जैसे इंडिया में कंपनीज को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप। लेकिन यूएस में चार कैटेगरीज होती है, small cap, mid cap, large cap और मेगा कैप। यानी वो बड़ी बड़ी कंपनीज जो 200 बिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा वैल्यूएशन पे सेल होती है। इंडिया में भी अच्छी कंपनीज बहुत सारी है, लेकिन हाई क्वालिटी की बड़ी कंपनीज बहुत ही कम है, जिसकी वजह से वो गिनी चुनी कंपनीज हमेशा ओवर वैल्यूड रहती है, क्योंकि उन पर सबकी नज़र होती है। जैसे आप में से बहुत लोग मुझे कमेंट करके कहते हैं कि सर आप जो भी कंपनीज का नाम लेते हो उन सब का पी रेशियो हमेशा ज़्यादा होता है और उनका डिविडेंड भी बहुत कम होता है। तो इसका रीज़न ये है कि इंडिया में फ़िलहाल stock market बहुत ही पॉपुलर हो चुका है। तो अगर किसी बिगिनर को इंडियन stock market में invest करना ही है तो उसके पास अच्छी क्वालिटी की बड़ी कंपनीज के लिए बहुत ही कम ऑप्शन है। लोग वही दो तीन बैंकिंग stocks में से किसी को चुन लेते हैं या कुछ एफएमसीजी कंपनीज में से किसी को पिक करते हैं। और टेक्नोलॉजी सेक्टर में हमारे पास कोई भी खास कंपनीज नहीं है, क्योंकि जितने भी इंटरनेट रिलेटेड प्रोडक्ट्स और सर्विस हम यूज़ करते हैं वो सब ज़्यादातर यूएस और चाइनीज़ कंपनीज के ही होते हैं। जैसे हम कंप्यूटर किसका यूज़ करते हैं तो आप कहोगे Apple, डेल, एचपी, एसर, ये सारी यूएस या तो चाइनीज़ कंपनीज है। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो आप अमेजॉन से करते होगे, जो यूएस की कंपनी है। या फिर अगर आप फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हो तो इस फ्लिपकार्ट को भी यूएस की कंपनी वॉलमार्ट ओन करती है। तो इसीलिए अगर कोई यूएस का सिटीजन stock market में invest करने का सोचेगा तो उसके पास हाई क्वालिटी stocks के नाम पे बहुत सारे ऑप्शंस होंगे। उनके पास वहाँ की बहुत सारी फाइनेंशियल कंपनीज होगी, फिर अच्छी क्वालिटी की एफएमसीजी कंपनीज भी होगी, और फिर दूसरे सेक्टर की भी बहुत सारी अच्छी कंपनीज होगी। और अच्छी क्वालिटी के टेक्नोलॉजी stocks तो बहुत सारे हैं जो आर एन डी और इनोवेशन करते रहते हैं। तो दोस्तों बट ऑब्वियस कोई भी न्यू इन्वेस्टर अगर दो चार stocks चुनना चाहेगा तो वो ये हाई क्वालिटी stocks में से ही किसी को चुनेंगे, क्योंकि ये बहुत अच्छे रेट से ग्रो होती आ रही है और काफ़ी फेमस भी हो गई है। तो इसीलिए एफएमसीजी कंपनीज इनके सामने बहुत ही बोरिंग कंपनीज लगती है और इतना ज़्यादा न्यूज़ में आती भी नहीं है। और दोस्तों इसके साथ में हमारी कंट्रीज़ में रिसेंटली बहुत सारे लोग म्यूचुअल फंड्स और stocks में invest करना शुरू कर रहे हैं। फिलहाल इंडिया में stocks और म्यूचुअल फंड को लेकर एक अलग ही क्रेज चल रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने रिसेंटली पिछले साल कोरोना के मार्केट क्रैश के बाद ही डीमैट अकाउंट्स ओपन किए हैं और एसआईपी करना शुरू किया है। और म्यूचुअल फंड मैनेजर्स के ऊपर तो रिस्ट्रिक्शंस होते हैं कि वो कितना परसेंट अपने पोर्टफोलियो का कैश में रख सकते हैं, तो ना चाहते हुए भी उन फंड मैनेजर्स को इंडिया की यही कंपनीज को हाई वैल्यूएशन पे खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रखना पड़ता है। तो इससे आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि बाकी कंट्रीज के मुकाबले indian stocks इतने एक्सपेंसिव क्यों है। अब दोस्तों यूजुअली मैं एक साल में सिर्फ एक या दो नए stocks अपने पोर्टफोलियो में ऐड करता हूँ, तो इसीलिए इस साल मैंने एक इंडिया का और एक यूएस का स्टॉक ऐड किया है। तो इसीलिए अगर आप us stocks में invest करना चाहते हो तो आप 20 से 30 परसेंट तक अमेरिकन और इंटरनेशनल stocks को अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर सकते हो।
अब दोस्तों हम ये समझते हैं कि आप यूएस स्टॉक में invest कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे आप Vested यूज़ कर सकते हो। इनके ज़रिए आप एकदम ईजिली यूएस स्टॉक में invest कर सकते हो और वो भी एकदम कम फीस में, क्योंकि यूएस स्टॉक में invest करने के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती थी इंटरनेशनल फंड्स ट्रांसफ़र की। जब आप कोई भी इंडियन बैंक से यूएस में फंड्स ट्रांसफ़र करते हो तो इंडिया के बैंक्स एक फिक्स्ड फ़ी चार्ज करते हैं जो मिनिमम हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है और उनका ट्रांसफ़र कंप्लीट होने में पाँच से छः दिन लगते थे। और दोस्तों इसके साथ में बाकी सारे बैंक्स एक hidden foreign exchange fee charge करते हैं जो आपके टोटल ट्रांसफ़र अमाउंट की 1.5 से 2 परसेंट तक की होती है। लेकिन यहाँ पे Vested डायरेक्ट के जरिए आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस के साथ पार्टनरशिप की है, जिनके साथ आपका एक फ्री में zero balance savings account open किया जाता है, जिसकी वजह से आपको इंटरनेशनल फंड्स ट्रांसफ़र करने में कोई भी फिक्स्ड फी चार्ज नहीं होती है। और इसके साथ में ये आपका करेंसी 1.2 परसेंट में एक्सचेंज करवा देते हैं, जो पूरे मार्केट में सबसे लोवेस्ट है। और इसके साथ में आपका पैसा दो से तीन दिन में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो यहाँ पे आप बिना कोई फीस के टेंशन से छोटे छोटे अमाउंट भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। और दोस्तों यूएस में आपको फ्रैक्शनल शेयर्स बाय करने का ऑप्शन मिलता है। तो अगर किसी कंपनी के share हज़ार डॉलर का भी होगा तो भी आप उसमें एक डॉलर invest कर सकते हो और फिर उसके हिसाब से आपको कंपनी के वोटिंग राइट्स और डिविडेंड्स भी मिलेंगे। तो अगर आप यूएस स्टॉक में invest करना चाहते हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक पर क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। इनका प्रोसेस काफ़ी ईजी और पूरा ऑनलाइन है, तो आप कुछ ही मिनटों में अपना अकाउंट ओपन कर लोगे। क्योंकि दोस्तों यूएस स्टॉक में invest करने का एक और इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है, जो मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में मेंशन किया था, कि आपको वहाँ invest करने से यूएस इन्वेस्टर से भी ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि हम इंडियंस को यूएस डॉलर के मुकाबले रुपी की वैल्यू गिरने का भी फायदा होगा। क्योंकि जब हम यूएस स्टॉक में invest करते तो हम सिर्फ उस स्टॉक में नहीं बल्कि यूएस डॉलर में भी invest करते। जैसे हमने अभी डिस्कस किया, जब आपका एक यूएस अकाउंट ओपन होता है तो आपका इंडियन रुपी पहले यूएस डॉलर में कन्वर्ट होता है, फिर आप उससे स्टॉक खरीदते हो। तो 20 साल पहले एक यूएस डॉलर ऑलमोस्ट 40 रुपीज़ का था और अब एक डॉलर 75 रुपीज़ का हो गया है। तो यूएस डॉलर और इन एवरेज इंडियन रुपीज़ के मुकाबले 4 से 5 परसेंट के रेट से ग्रो होता आ रहा है। तो अगर कोई कंपनी 15 परसेंट के रेट से ग्रो होती है तो आपको वो 15 परसेंट का रिटर्न तो मिलेगा ही, लेकिन इसके साथ में जब आप फ्यूचर में डॉलर को वापस रुपीज़ में कन्वर्ट करोगे तो आपको अपने डॉलर्स पे ज़्यादा रुपीज़ मिलेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट यूएस स्टॉक में invest करने का ये है कि वहाँ की कंपनीज पूरे वर्ल्ड को अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज सेल करती है, तो वो कंपनी किसी एक कंट्री या एक गवर्नमेंट या एक कल्चर के भरोसे पे बिजनेस नहीं करती है। इस चीज़ को हम फ्यूचर वीडियोस में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम पोर्टफोलियो और डाइवर्सिफिकेशन की बात करेंगे। तो इसीलिए फाइनली मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि अगर आप stock market में न्यू हो और आपको कोई आइडिया नहीं है कि आपको कहाँ invest करना चाहिए और कौन सा स्टॉक लेना चाहिए, तो कोई हॉट स्टॉक या कोई अननोन कंपनी या कोई आईपीओ को चेस करने के बदले आपको कोई स्ट्रॉन्ग कंपनी जैसे Google, Apple, Amazon या Microsoft पे रिसर्च करना चाहिए, क्योंकि इनकी सर्विस आप पहले से यूज़ कर रहे हो। तो जब ये कंपनी बंद होने वाली होगी तो सबसे पहले आपको ही पता चलेगा।
लेकिन ऐसा होना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि इन कंपनीज ने अपने कस्टमर्स के लिए पूरा इकोसिस्टम बना के रखा है, जिसकी वजह से कस्टमर्स बार बार इनके ही प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं और इनके कॉम्पिटिटर्स की तरफ देखते भी नहीं है, और ये अपने इकोसिस्टम को यानी अपने मोट को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करती रहती है, जो हम इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। पूरे वर्ल्ड में जितना स्ट्रॉन्ग मोट Google और Apple का है, उतना स्ट्रॉन्ग मोट शायद ही किसी कंपनी का होगा। अगर आप इन कंपनीज के ऊपर डिटेल्ड एनालिसिस चाहते हो या कोई और सजेशन है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ, हम आने वाले वीडियोस में उसे कवर करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने जरूर मिला होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई ऐसे वीडियोस मिस ना हो जाए। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.